नमस्कार, स्वाद और सेहत का संगम करने वाली vegetarian recipe channel green kitchen में आपका स्वागत है। अगर आपको हमारे वीडियोस पसंद आ रहे हैं तो इसे लाइक कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। नमस्कार, Green Kitchen में आज हम बनाएंगे बचे हुए चावल में से पकोड़े। ये दोपहर के चावल बच गए थे, 2 कप जितने पके हुए चावल थे। तो इसमें हम एक बारीक कटा हुआ प्याज डालेंगे और 1 चम्मच कसूरी मेथी डालेंगे। कसूरी मेथी की जगह आप कटा हुआ धनिया भी ले सकते हैं। ये 1 कप बेसन है, तो ये बेसन को हम इसमें थोड़ा थोड़ा डालते जाएंगे और मिक्स करते जाएंगे। अब हम इसमें सारे मसाले डाल देंगे। थोड़ा सा नमक डालेंगे। वैसे तो चावल पकाते समय नमक डाला ही है, फिर भी थोड़ा सा नमक डालेंगे। आधा छोटी चम्मच हल्दी पाउडर डालेंगे, आधा छोटी चम्मच धनिया पाउडर डालेंगे और आधा छोटी चम्मच लाल मिर्च पाउडर डालेंगे। अगर आप लाल मिर्च पाउडर नहीं डालना चाहते तो इसकी जगह कटी हुई हरी मिर्च भी ले सकते हैं। वैसे तो चावल पकाते समय हमने इसमें थोड़ा पानी डाला ही होता है, लेकिन फिर भी थोड़ा सा एकदम थिक पेस्ट बन जाए ऐसा थोड़ा सा ही पानी डालेंगे इसमें। तो इसके साथ मेरी बचपन की मेमोरी भी जुड़ी हुई है। मेरी मम्मी जब भी चावल बच जाते हैं तो हम इसे ऐसे ही पकोड़े बनाने के लिए बोलते हैं और ये बहुत टेस्टी बनते हैं। आप जरूर इसे ट्राई कीजिए। देखिए, ये हमारे पकोड़े का मिश्रण तैयार है। तो अब हम पकोड़े फ्राई कर लेते हैं। इसके लिए पहले हम हल्का सा तेल गरम करेंगे। क्यों, उसका रीजन मैं अभी बताती हूँ। ये 1 पिंच जितना बेकिंग सोडा है वो इसमें डालेंगे और ये जो हल्का गर्म तेल किया है उसमें से 2 चम्मच ये सोडा के ऊपर डालेंगे और इसे अच्छी तरह मिक्स कर देंगे। इससे क्या होगा, हमारे पकोड़े एकदम हल्के और क्रिस्पी बनेंगे। इसमें तेल ज्यादा नहीं चढ़ेगा।
तेल को हम मीडियम आंच पर ही गरम करेंगे, वरना पकोड़े अंदर से कच्चे रह जाएंगे। और ये देखिए तेल गर्म हो गया है। अब हम इसमें से पकोड़े तैयार करेंगे। मैं चम्मच से करूंगी, आप चाहे तो इसे हाथ से भी थोड़ा थोड़ा डाल के इस तरह पकोड़े तल लेंगे। ध्यान रखिए कि आंच मीडियम रहनी चाहिए। अब हम इसे ब्राउन होने तक फ्राई कर लेंगे। बहुत कम इंग्रेडिएंट से ये पकोड़े तैयार हो जाते हैं, तो बनाने में भी बिल्कुल इजी है। ये देखिए पकोड़े ब्राउन कलर के हो गए हैं, तो अब हम इसे निकाल लेंगे। तो यहाँ पे मैंने एक डिश ली है, उस पे एब्जॉर्बेंट पेपर रख दिया है और ये पकोड़े इसमें डाल देंगे और इस तरह सभी पकोड़े को हम फ्राई कर लेंगे। मैं तो कहती हूँ इसमें प्याज डालने की भी जरूरत नहीं है। आप इसमें टेस्ट के लिए प्याज डालेंगे, सिर्फ चावल में मसाले डाल के ये पकोड़े बनाओगे तो भी इतनी टेस्टी बनते हैं। बिल्कुल कम इंग्रेडिएंट से बना सकते हैं आप इसे। ये पके हुए चावल है तो ये जल्दी फ्राई हो जाएंगे और इसमें जो बेसन हमने डाले हैं वो बिल्कुल भी कच्चा नहीं रहेगा, बिल्कुल इजीली ये तैयार हो जाते हैं। तो तैयार है चावल के पकोड़े। इसे आप केचप या अपनी मनपसंद चटनी के साथ खाइए। ये एक अच्छा टी टाइम स्नैक्स है, इसे आप चाय के साथ भी खा सकते हैं।